आज की बखवाव सुनो, आज की खबर एक आदमी ने जुड़वा बैनों से शादी की और उसकी बजी ले बजी गई मतलब? बजीनी तो शैनाई चाहिए थी ना? हाँ, वो भी बजी थी, बलकि डबल शैनाई बजी थी पुलिस ने सुनी और उसे उठा के जेल ले गई तो बहुत गलत हुआ क्यों? कैसे? यहाँ दो शादी करना कानून अप्राद है Not allowed क्यों? जब दोनों बहनों के माबाप राजी थे यहाँ तक कि दोनों बहने राजी थी तो फिर कानून को बीच में अपनी नाग गुसानी क्या ज़ूरत है? और वो कहते हैं जब मिया बीबी राजी तो क्या करेगा काजी? काजी वाजी से नहीं यहाँ कानून से कोट कचेहरी से चलता है Land of the law Land of law? हाँ मतलब वही देश का कानू? Law of the land यह की बात है? तुम समझ यह ही ना? बस काफी है वेकार का lawyer तो तुम क्या कहना चाहते हो? कि आदमी को दो शादी अलावड होना चाहिए? बिलकुल अना चाहिए यह तुम कह रही हूँ हाँ हाँ, हाँ, मैं कह रही हूँ कुल भूल तुम समझ नहीं रहुओ तुम क्या कह रहे तुम आप नहीं समझ रहे हैं कि मैं क्या कह रहे हूं अब इसमें दो यद बहून्छ जादा रहेंगी तो पती फिर जाती नहीं कर पाएगा और दोनों जंके हमति ठुकाई कर सकेंगे ओ.. ऐसा है मारा खतारना काईडिया है तुमारा तो यही बताओ, क्या सूच और आपने शादी की? डोनों बहने तो फोटो में एक दम सेव भी लगती? हाँ, वही तो मैं सूच और कोई वराइटी नहीं दिग रही? वराइटी की बात नहीं? मैं confusion की बात कर रहे हूँ अब ही देखो अगर गीता साथ से लड़े तो सुनना विचारी सीता हो पड़े और अगर सीता से डाल जल जाये तो सुनना विचारी गीता हो पड़े अब समझ में आया क्या समझ में आया वही कि उस आदमी ने जुड़वा से डबल शादी क्योंकी क्योंकी क्या कन्फ्यूजन वही कि साली को अगर बीबी समझ के लिपटे तो जूते ना पड़े तो आप क्या समझता शादी के बाद एक से ज़्यादा लिपटने में जूते नहीं पड़ेंगे पड़ेंगे तो लेकिन एक बात मुझे नहीं समझ में आ रही कि आदमी दूसरी और तीसरी शादी की बाद सोच कर उसके मन में लड़न क्यों फूटने लगते हैं फूटने लगते होंगे क्योंकि दूसरी और तीसरी बेलन से सर फूटने के बाद कहा याद रहत मैं तो कभी नहीं सूच सकता दूसरी शाली को क्यों बेलन के डर से नहीं तुमको प्यार जेतना करते हैं ये रही आज की सबसे बड़ी बकवास और ये आदमी दरने वालों में से नहीं है अगर अलाउड ना भी हो तो जुड़ों बहनों केस में होनी चेहिए या नहीं कमेंट में इंतजार रहेगा बताईएगा जरूर